तो फिर से एक बार brilliant Knowledge के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हमारे सामने क्या क्वेश्चन है, आइए इसको समझ लेते हैं। देखिए क्वेश्चन है, भारत के साथ यूरोप के व्यापारिक संबंध के प्राचीन प्रमाण लेखक ने क्या दिखाए हैं। इस क्वेश्चन को समझिए पहले। देखिए लेखक ने कुछ प्रमाण दिखाए हैं, कुछ सबूत दिखाए हैं जिससे ये पता चलता है कि भारत का यूरोप के साथ व्यापारिक संबंध रहा था। मतलब यूरोप और यूरोप और भारत के बीच काफ़ी प्राचीन समय में, काफ़ी पुराने ज़माने में जो है व्यापार हो रहा था, इन दोनों के बीच व्यापारिक संबंध था। ऐसे कुछ प्रमाण लेखक दिखाए हैं। तो वो क्या प्रमाण था, वो क्या सबूत था, उसी को हमें उत्तर में बताना है कि उन सबूतों को, उन प्रमाणों को बताना है जिससे पता चले कि भारत और यूरोप के बीच क्या था, व्यापारिक संबंध था। तो आइए उत्तर को यहाँ पे उत्तर में देख लेते हैं। लेखक मैक्स मूलर द्वारा दिखाया गया है कि संस्कृत भाषा का संबंध ग्रीक, लैटिन, जर्मन एवं रूसी भाषा के साथ है। यानी इस कहा, इस भाषण में ये जो कहानी है ना, ये जो आप, तो लेखक ने अपने इस भाषण में, इस कहानी में ये बताया है कि संस्कृत का संबंध जो है ग्रीक, ग्रीक भाषा से भी है, लैटिन भाषा से, जर्मन भाषा से और रूसी भाषा से भी है, भाषा के साथ है। लेखक ने कई उदाहरण देकर ये भी बताते हैं कि, लेखक कई उदाहरण देकर के ये भी बताते हैं कि भारत के कहावतें यूनान से जुड़ी हुई है। अब सवाल ये उठता है कि संस्कृत का संबंध ग्रीक, लैटिन और जर्मन, रूसी भाषा से भी है और भारत की जो कहावतें हैं वो यूनान से भी मिलता है, तो ये मिलता क्यों है? जब भारत का संपर्क उन देशों से रहा होगा तब ना। तो जब संबंध रहा ही है तो वही बात को तो इसमें लेखक कह रहा है कि भारत और जो अन्य देश हैं उनके बीच व्यापारिक संबंध था, दोनों देश अपने बीच में व्यापार कर रहे थे। इसके अतिरिक्त लेखक के कई और प्रमाण से पता चलता है कि उस समय, मतलब प्राचीन समय, भारत का व्यापारिक संबंध यूरोप से रहा है। यूरोप, देखिए यूरोप एक महादेश है, जिस तरह से एशिया एक महादेश या महाद्वीप है, उस तरह से यूरोप एक महाद्वीप है जिसमें बहुत सारे देश हैं और वहाँ जर्मन, लैटिन ये सब भाषा बोला जाता है। तो यहाँ पे ये वीडियो समाप्त होता है। धन्यवाद।